धरती के सबसे सुंदर पंछियों में से एक मोर है। यह एक रंगीन पक्षी है। यह एशिया का मूल निवासी है। यह मुख्यतः भारत, श्रीलंका और बर्मा में पाया जाता है। मोर तीतर परिवार से संबंधित है। मोर का वैज्ञानिक नाम पावो क्रिस्टेटस है। इसे पक्षियों का राजा भी कहा जाता है। आइए जानते हैं इस सुंदर पक्षी मोर के बारे में कुछ रोचक तथ्य। फैक्ट नंबर वन, मोर की तीन प्रमुख प्रजातियाँ पाई जाती हैं, भारतीय मोर, अफ्रीकी कांगो मोर तथा हरा मोर। फैक्ट नंबर टू, मोर पक्षी जमीन पर रहने वाले होते हैं और ये खेतों, जंगलों और गर्म क्षेत्रों में निवास करना पसंद करते हैं। ये वर्षावानों और झाड़ियों में भी पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर थ्री, मोर सर्वाहारी पक्षी है। ये मुख्य रूप से पौधों, फूलों की पंखुड़ियों, बीजों, फलों, चींटियों, टिड्डियों, कीड़े मकोड़े आदि खाते हैं। इनका सबसे आम भोजन अनाज है। वैसे तो यह किसी भी खाद्य पदार्थ को खा सकते हैं, फिर भी चाहे कोई पौधा हो या जानवर। फैक्ट नंबर फोर, इनका जीवन काल 10 से 25 साल तक का होता है। फैक्ट नंबर फाइव, नर मोर मादा मोर से ज़्यादा खूबसूरत होते हैं क्योंकि नर पक्षी की पूंछ पर रंग बिरंगे पंख होते हैं जबकि मादा की नहीं होती। फैक्ट नंबर सिक्स, मोर की पूंछ में 200 से भी अधिक चमकीले रंग के पंख होते हैं और लगभग सभी पंख में बड़े-बड़े धब्बे बने होते हैं। इनके पंखों पर क्रिस्टल की परत लगी होती है जिसकी वजह से ये अत्यधिक चमकदार दिखाई देते हैं। फैक्ट नंबर सेवन, मोर को अत्यधिक सुंदरता के कारण भारत सरकार ने 26 जनवरी उन्नीस को इसे राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया था। फैक्ट नंबर एट, मोर के सिर पर कलगी बनी होती है। इस कलगी को मुकुट भी कहा जाता है। शायद इसी वजह से इसे पक्षियों का राजा कहा जाता है। फैक्ट नंबर नाइन, ये धरती के सबसे बड़े उड़ने वाले पंछियों में से एक हैं। इनके पंखों का फैलाव एक दशमलव पाँच मीटर के आसपास होता है। फैक्ट नंबर टेन, मोर की लंबाई लगभग छः से सात फीट तक हो सकती है, जबकि मोरनी की लंबाई लगभग तीन से साढ़े तीन फीट तक होती है। इसका वजन छः किलोग्राम से दस किलोग्राम तक हो सकता है। फैक्ट नंबर इलेवन, पूंछ समेत इनकी लंबाई पाँच फीट तक पहुंच सकती है। मोर की सुंदर पूंछ को ट्रेन कहा जाता है। मोर की चोंच की लंबाई एक इंच होती है। फैक्ट नंबर ट्वेल्व, इनकी खास बात यह है कि ये घोंसले ज़मीन पर बनाते हैं और पेड़ की ऊंची डाल पर बैठते हैं। मोर खेलते समय हमेशा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही चलते हैं। इन्हें सूरज की रोशनी के नीचे खेलना पसंद है।
फैक्ट नंबर थर्टीन, ये पानी में तैर नहीं सकते क्योंकि इनके अन्य पक्षियों की तरह झिल्लीदार पैर नहीं होते। इनके पैर ज़मीन पर मजबूती से टिके रहने में सक्षम होते हैं। फैक्ट नंबर फोर्टीन, सांप को पकड़ने और खाने के कारण गांव के लोग आमतौर पर मोर पालते हैं। फैक्ट नंबर फिफ्टीन, मोर की उड़ने की रफ्तार 10 मील प्रति घंटे तक हो सकती है। फैक्ट नंबर सिक्सटीन, मोर 11 अलग अलग तरह की आवाज़ें निकालते हैं। इनकी आवाज़ कर्कश होती है। फैक्ट नंबर सेवनटीन, ये झुंड में रहते हैं। इनके एक समूह में छः से दस मोर होते हैं। फैक्ट नंबर एटीन, मोर के दौड़ने की औसत गति 16 किलोमीटर प्रति घंटा तक होती है। इनके आँखों की देखने की क्षमता बहुत अधिक होती है। ये अंदर में बारीकी से देख सकते हैं। फैक्ट नंबर नाइनटीन, मोर का वजन ज़्यादा होने की वजह से ये लंबे समय तक नहीं उड़ सकते। फैक्ट नंबर ट्वेंटी, मोरनी ज़्यादातर दोपहर के समय अंडे देती है। मोरनी साल में दो बार अंडे देती है तथा एक बार में चार से पाँच अंडे दे सकती है। ये अंडे ज़मीन में गड्ढे में देती है। फैक्ट नंबर ट्वेंटी वन, अंडों से बच्चे निकलने में लगभग 25 से 30 दिन का समय लगता है। बच्चे को पूरी तरह बड़ा होने में तीन साल तक का समय लग जाता है। फैक्ट नंबर ट्वेंटी टू, जन्म के समय बच्चों का वजन 103 ग्राम होता है। ये जन्म से ही चलने फिरने तथा खाने पीने में सक्षम होते हैं। फैक्ट नंबर ट्वेंटी थ्री, बसंत ऋतु में मोर मोरनी को आकर्षित करने के लिए पंख फैलाकर नाचता है। मोर हर साल अगस्त महीने में अपने पंख गिरा देता है और फिर इनके शरीर पर नए पंख उगते हैं। फैक्ट नंबर ट्वेंटी फोर, तेंदुए और चीता जैसे शिकारियों से खतरा महसूस होने पर मोर उड़कर पेड़ों पर चढ़ जाते हैं। फैक्ट नंबर ट्वेंटी फाइव, मोर के खूबसूरत पंखों का प्रयोग पर्स, जैकेट तथा कई तरह के सजावटी सामान बनाने में होता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।